तो बच्चो मैं वैभाव आपका स्वागत करता हूं अपनी कक्षा पर तो आज का जो चेप्टर है वो है हमारा पॉलिटिकल पार्टी वन शॉट में हम चेप्टर रिवाइज करने वाले हैं और NCRT के उपर पूरे का पूरा बेस चेप्टर है यानि कि आपको ऐसा ही लगए पर जो कहानी है इस चेप्टर की पॉलिटिकल पार्टी की उससे पहले कुछ हम जाते हैं अपनी पिछली क्लास में जहां पर हमने हिस्ट्री का एक चेप्टर जिसका नाम था फ्रेंच रिवोलुशन वहां पी कंडिशन को याद करो कि वहां पे लूइस 16 रूल कर रहा है औ आद तो क्या वह जंता उस लीडर को चेंज कर सकती थी नहीं कर सकती थी इसीलिए उन्होंने वहां पटा रिवोलुट किया, और फ्रेंच रिवोलुशन के बाद वहां कि जंता को एक पावर मिली राइट-dew устрой की यानी कि अब वह वोट करके अपना लीडर चूज कर सकती थ इस पावर को बोला गया डिमोक्रेसी तो यानि कि डिमोक्रिसी वो पावर है जहां पर आप अपने लीडर को बाइदा means of elections elect कर सकते हो यानि कि आप अपनी पिछली mistake को सुधार सकते तो हब हमारे यहां पर भी यह condition हुई condition कैसे कि democracy आई जब हम 1947 में independent हुए तो independent होने के बाद हमारे constitution में हमें लिखा गया democratic republic यानि कि यहां हम democracy भी है और republic भी है तो जहां पर हमारा country का head भे elected है और government भे elected है तो अब यहां पर constitution तो हम में से किसी ने पढ़ा नहीं है जब constitution नहीं पढ़ा है तो हम क्या समझते हैं कि government कौन run कर रहा है हमारे जो leaders हैं वो run कर रहे हैं यानि कि हमारी political parties हैं वो रन कर रहे हैं तो political parties की ज़रूरत यानि कि major component हो जाती है किसी भी democracy में तो उस democracy में जो major component है political parties तो वो बंती कैसे हैं जैसे इंडिया हमें पॉलिटिकल पार्टी को बनाने का तरीका क्या है कि आपको अपनी पार्टी एलेक्शन कमिशन के पास रेजिस्टर करानी पड़ेगी दूसरा कि हमें पॉलिटिकल पार्टी की ज़रुवत पढ़ती क्यों है हमने पढ़ा डेमोक्रेसी में कि हमारी जो डेमोक्रेसी है व कोई और काम नहीं है काम है जैसे election contest करना दूसरा काम क्या हो जाएगा election के अलावा दूसरा काम हमारा हो जाता है जैसे कि क्या करती है political parties हमारे यहां पर जो लोगों की opinion है उसको develop करना कि इंडिया इतना बड़ा vast country है यहां पर क्या-क्या चीजे होती है किस एरिया में क्या हो र पढ़ेंगे कि इंडिया एक federal country है तो इंडिया में बहुत सारी parties हो सकती है जैसे state party हो सकती है national party हो सकती है और इंडिया में multi parties हैं तो क्यों है इसके बारे में भी हम इस chapter में पढ़ने वाले कि China single party है तो वहां क्या नुक्सान है इंडिया multi party है तो क्या पाइदा है तो यह भी हम इस chapter में पढ़ेंगे साथ ही साथ हम यह पढ़ेंगे कि political parties की क्या-क्या कमिया है जिनने दूर किया जाना जरूरी है और कौन-कौन सी कमिया अभी तक हम दूर कर चुके हैं political parties के context में तो कुछ suggestions पढ़ेंगे और कुछ जो हम अभी तक resolve कर चुके हैं problems उनके बारे पढ़े तो चेप्टर को शुरू करते हैं तो बच्चों हमारा आज का चेप्टर शुरू करते हैं political parties introduction में तुमने पढ़ चुके हो कि democracy क्या है कैसे है क्यों जरूरत पढ़ती है democracy में कि हम वोट की जरूरत क्यों है क्या फायदे हैं यह सब कुछ हम introduction में पढ़ चुके हैं तो अब सब्सक्राइबो करते हैं mechanical parties टो political parties की जरूरत क्यों है कैसे है इसको पूरे का पूरा detail में हम पढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले तुम यह बताओ कि प्राइम मिनिस्टर्स बने हैं तो सेंटर लेवल पर रूल करने वाजी दो मेजर पार्टी कोंग्रेश और बीजेपी यही सब के दिमाग में आता है कि हाँ यही शायद दो मेजर पार्टी सें यह आप अपने अपने अरियाज में याद आएंगे तो यानिके कुछ मेजर पार्टी होती हैं जो हमारे दिमाग में छाप छोड़ती हैं तो लेकिन अभी कोशन क्या है कि वहीं उस कोशन तक पहुशने के लिए कि हमें पॉलिटिकल पार्टी की ज़रूरत क्यों है उससे पहले मैं तुम्हें एक चीज समझाना चाहता हूं नाइंथ क्लास का चैप्टर याद करो तुम कौन सा वाट इस डेमोक्रेसी वाइड डेमोक्रेसी यह हम पढ़ चुके हैं एक ओर चैप्टर याद करो क्या इलेक्टरल पॉलिटिक्स और उसके बाद एक चैप्टर और याद करो वरकिंग ओफ इंस्टीशन तो law making body jyoh है हमारे यहां पे वह कितने लेविल पे है वह law making body है दो लेविल कौन-कौन से एक union और एक स्टेट यानि م है यहनि जो unie ।्यूमने क्या भूलाया है और जो वे इस्टेट मे लोग मेकजवार डी है उसको क्या भूलाया है इस्टेट लेजिसलेचर बुलाया है तो अब यहां पर मैं तुमसे पूछू कि इलेक्शन कौन-कौन से हाउस के लिए होते हैं हमें पता है कि हमारे यहां पर जो पार्लेमेंट है वो बाई केमरल है यानि के लेजिसलेटिव असेंबली और लेजिसलेटिव काउंसल कितने स्टेट में सिर्फ सिक्स स्टेट्स में हैं तो देख एक चीज समझने के लिए समझ लो तुम्हें जैनल नॉलिज के लिए बतारों कि याद रहेगी कि जैसे लोगसभा का जो इलेक्शन है यह कैसे इलेक्शन है डायरेक्ट इलेक्शन है यानि के यहां पर जनता डायरेक्ट वोट करेगी और अपने रिप्रेजेंटेटिव को इलेक्ट करेगी लोगसभा का भी और लेजिसलेटिव असेंबली का दोनों का इलेक्शन कैसा है बच्चा डायरेक्ट इलेक्शन है लेकि यहां पर legislative assembly का जो election है इसको क्या बोलेंगे general election ना बोलके इसको क्या बोलते हैं असेंबली election बोलते हैं या हिंदी में तुमने एक टाम सुनी होगी विधान सभा चुनाव जिन बच्चों को यह चीज समझ में नहीं आती वो समझो कि जब लोकसभा का चुनाव होता है तो हम किसके लिए करते हैं लोकसभा का चुनाव प्रधान मंत्री के लिए यानि कि प्र सभा बोलेंगे इन्हें विधान सभा का चुनाव या असेंबली election के नाम से बोला जाएगा तो अभी यहां पर लेजिसलेटिव काउंसिल कुछ बच्चों को नहीं पता होगा लेजिसलेटिव काउंसिल इंडिया के हर स्टेट में नहीं है सिर्फ कितने स्टेट में सिक्स स स्टेट में वो सिक्स स्टेट कौन कौन से यूपी है बिहार है आंदरप्रदेश तलंगाना महराष्र और करणाठ का सिर्फ यह चे यहां पर लेजिसलेटिव काउंसिल और लेजिसलेटिव असेंबली दोनों मिलते हैं तीक है अब लेजिसलेटिव असम्बली कितनी जगह तो आम चुनाव यानि कि जनल एलेक्शन की बात करें और यानि कि हम विधान सभा यानि कि इस्टेट की बात करें तो यह दोनों कि दोनों उमने क्यों है आखिरकार क्यों जरूरत पड़ती है पॉलिटिकल पार्टी की जरूरत हमें इसलिए पड़ती है देखो यार हमारे यहां पे एक किताब है जो 26 जैन्वरी 1950 को लागू की गई उस किताब का नाम क्या है क्या बताया गया कि इंडिया जो है डिमोक्रेसी होगा और रिपबलिक होगा यानि के यहां पे जो गवर्मेंट होगी वो एलेक्शन के थूरू चुनी जाएगी है अब उस कॉंसिटिशन में जो रूल्स एंड रेगुलेशन लिखे हैं वो कितने लोगों को पता है कि हमारा देश कॉंस्टिटूशन से चलता है मेरे खैल से अगर आप किसी रूरल एरिया में जाओगे या किसी नॉमल आदमी से पूछोगे कि भाई क्या हमारा देश चलाता कौन है तो तुम्हारे सामने कोशन आएगा कि भाई पॉलिटिकल पार्टीज चलाती है कभी यह कोई यह है ना तो हमारे कंट्री को रन कौन करता है लोगों के हिसाब से पॉलिटिकल पार्टीज रन करती है तो और ऐसा हो भी क्यों ना क्योंकि डेमोक्रेसी में अगर इलेक्शन है तो पॉलिटिकल पार्टीज भी है तो देखो पॉलिटिकल पार्टीज भी है तो देखो पॉलि है इंडिया में अब उस्मधो एलेक्शंस वो रहे हैं इलेक्शंस कौन Towards रही है तो इसलिए कहींना कहीं लोगों को लगता है कि वहां जो भी पैठा वह पॉलिटी कल पार्टी से गया है और वो देश चला रहा है यह बहुत कम लोगों को पता होता है कि देश कौन चला रहा है Constitution चला रहा है तो यहां यह कहानी political parties की जरूरत क्यों पढ़ने वाली है यह हम पढ़ेंगे आज इस chapter के through तो देखो अभी क्या है सबसे पहले अगला question आएगा कि ठीक है political parties होती क्या है यह तो पता लग गया कि हाँ लोग political parties समझते हैं कि देश को चलाने के लिए political parties की जरूरत है लेकिन यह होते क्या है political parties है क्या आखिरकार तो देखो बच्चा political parties क्या है कि देखो एक group है लोगों का तो वो जो group है वो क्या करेगा सब की अच्छाई के लिए काम करेगा यानि कि collective good को promote करेगा लोगों के यानि कि जो देश में जनता है जनता को आगे बढ़ाने के लिए या देश को उपर उठाने के लिए सब के लिए काम करेगा development की बात करेगा growth की बात करेगा तो वह कौन कर रहा है वो group बात कर रहा है वह बात आपको कैसे बताएगा कि मैं अच्छाई इंप्लिमेंट करूंगा तो अच्छा यहां पर मैंने क्टम यूज की लेक्शन तो यानि के चैसे पावर में आएक इंडिया के लिए एक ग्रूप होता है जो क्या करता है लोगों की अच्छाही के काम करेगा कैसे election जीतने के बार अपनी policies को आगे बढ़िए कर को Implement करने के लिए तो समझ में आगया political parties के बारे में तुम्हें समझ में आ गया हो गया यह तो चल्व अब consider में समझ में आ गया अब थोड़ा सा और डिटेल में चलते हैं कि भई political parties की जरूरत है तो हमें क्यों जरूरत पड़ती है तो देखो political parties जब किसी आदमी ने आपके दिमाब में कुछ बताया है ना मैंने आपको बताया कि भई यह जो party लेकिंग पावर अच्छा है इसका यह आदमी अच्छा है मालों मुझे कोई नेता अच्छा लग रहा है तो यह लीडर अच्छा है तो यह सारी की सारी के बारे में सुनोंगा तो अब यहाँ पर आपने प्राइटी एक्स पसंद कर तो पार्टी वाई को फिशा की सारी होगा तुससाइटि में डिविजन होग वरा पारटी एक्स अच्छे है आपके दिमить के हिसाब से पार्टी वाई अच्छी है तो यानि कि जो सोसाइटी का एक फ्रेक्षन है वो डिवीजन हो गया वो डिवाइड हो गया तो उसी डिवीजन को क्या बोला पार्टीजन शिप बहुत इंपोर्टेंट कोश्चन है पूछ लिया जाता है पहले पूछा भी गया काम को पसंद करने लगते हो और दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को क्या करने लगते हो कम समझने लगते हो बेकार समझने लगते हो उसी चीज़ को क्या बोला गया है पार्टीजन शिप बोला गया है तो क्या पार्टीजन शिप अच्छी है सोसाइटी के लिए तो अच्छा तो कुछ होगा नहीं जो चीज डिवाइड करें society को क्या वो अच्छी होगी नहीं होगी हम लोगों में एक आदत होती है नहीं कि हम लोग क्या करते है नेताओं के fan हो जाते हैं कि हाँ भाई वो मेरा नेता ऐसा है मैं उसका fan हूँ तो नेताओं के लिए फहनोंगे की जरुवत नहीं हैं, democracy क्या कहती है, कि आप जो नेता है है उसके against बोलना सीको, अगर वो कुछ गलत काम कर रहा है, तो उसके गलत काम को गलत बताओ, अच्छे काम को अच्छा बताओ, ये चीज होती है, लेकिन हम लोग क्या करते है, society में ल भी ब्यूटी है तो यहां पर पार्टिजन शेम तो समझ में आ गया कि सोसाइटी में किसी पॉलिटिकल आइडियलोजी की वज़े से जो डिविजन है उसी को क्या बोला गया है पार्टिजन शिप बोला गया है अगला कोशन देखो क्या आता है कि बहुत कंपोनेंट्स क्या- पॉलिटीकल पार्टी के तो यहां फे दो एक्जामपल लो एक USA का एक्जामपल लेते हैं और एक इंडिया का एक्जामपल लेते हैं तो USA और इंडिया में क्या अंतर हैं सोचो ज़रा थोड़ा सा कि USA में अगर किसी आदमी को को प्रेसिदेंट का एक्षण कंटेस्ट करना है तो कौन कंटेस्ट कर रहा है और या किसी ने समझना यहां पर जो पार्टी मेंबर्स होते हैं वह बहुत रॉल प्ले करते हैं अपने लीडर को करने में याelson में यहां पर उनके मेंबर्स से पूछा आज Bayं कि बताओ कि हम को किसको कंटेस्ट करने के लिए लेकिन इंटिया में एसा नहीं है इंडिया में लीडर्स ही सारे सासर डिसीजन ले ले लेते हैं मेंबर्स के पास ऐसी पावर नहीं होती तो यहां पर components है components में तीन में components है एक leaders, एक members और एक followers तो ये तीनों क्या हैं इनको समझो leaders वो हैं कि कल को अगर लोगसभा का चुनाव हुआ तो लोगसभा का चुनाव होने के बाद प्रधान मंतरी यानि कि Prime Minister कौन बनेगा या उसके जो ministers हैं वो कौन बनेगा ये सारी की सारी चीज़े किसमें आगे आपके leaders यानि कि हाँ हमें पता है कि कल को अगर एक्जामपल बीजेपी एलेक्शन कंटेस्ट करती है तो सबको पता कि नरहेंदर मोधी Prime Minister फेस हैं तो प्रधान मंतरी बनेंगे और ministers जो बनेंगे वो बड़े-बड़े अमिश्रा हो गए राजना सिंग हो गए ये लोग minister बनेगे लेकिन उस party में जो members हैं उनका क्या रोल था फिर election जिताने के काम तो उन्हों नहीं भी किया है ना कि लोगों के पास गए हैं घर में कि यह काम करो ऐसे करो इसको वोट दो हमां आपका फायदा होगा यह फायदे हैं यह नुकसान है तो काम तो members ने भी किया ना तो यहां पर जो leaders हैं इंडिया में यह major role play करते हैं किसी भी political party में लेकिन उसके बाद आते members ठीक है means government form करते हैं कौन लोग leaders करेंगे लेकिन जो basically देखा जाए धरातल पर बिल्कुल नीचे आके जो काम कर रहे हैं वह कौन कर रहा है members काम कर रहे हैं यानि कि गाओं गाओं में अप में से कितने लोग प्रधान मंत्री से मिले हो नहीं मिले ना लेकिन हाँ आप अपने एरिया में जो members होंगे उन से जरूर मिले होगे अपने आप मेरे खाल से लोकल MP से भी हम लोग नहीं मिल पाते हैं तो यह कुछ कमिया है इंडिया और USA के इंडिया में यानि कि वहां के members इलेक्ट करके बेशते हैं कि यह leader बनेगा हमारा लेकिन यहां में members को इक तरीकी से neglected कर दिया जाता है इंडिया के अंदर फिर बारी आती है followers की followers मैंने बताया partisanship के हिसाब से जो society divide हो गई है अब मेरे को अगर party X की ideology अच्छी लग रही है तो मैं party X का follower हो जाओगा आपको party Y की ideology अच्छी लग रही है तो आप party Y के follower हो जाओगे तो यानि कि जो लोग vote डाल रहे हैं finally main power किसके हाथ में followers के हाथ में यानि कि vote डालेंगे यह government तभी बना पाएगा जब followers इसको वोट देंगे हैना तो देखो वोट देने की जो main power है वो किसके पास है followers के पास तो देखा जाए indirectly जो leaders चुनके जा रहे हैं हो किसके थ्रू जा रहे है followers के थ्रू जा रहे हैं ठीक है हमारे इंडिया में power किसके पास ज्यादा है वैसे leaders के पास ज्यादा power से अगर party के context में बात करी जाए members के पास इतनी powers नहीं है वहीं USA में मैंने example बताया तुमें कि USA में members के पास ज्यादा power है leader बनाने के लिए ठीक है यहां जो leader है वो leader है ही कई बार तो members leader बन ही नहीं पाते हैं कायदे में members को leader बनना चाहिए उन्होंनों इतने दिन लगाए काम करने के लिए party में लेकिन यह possibility इंडिया में नहीं आ पाती है ठीक है followers किया है जो वोट डालके अपना चुन रहे है लीडर को ठीक है इसके बाद की कहानी आती है functions of political parties भीया काम क्या है political parties का कहना सर जूट बोलना कि वो जूटे वादे कर देते और जो वादे करते हैं वो हम तक कभी पहुंच नहीं पाते ह है ना तो नहीं यह function तो नहीं है काईदे में हमारे constitution के हिसाब से बाकी और कुछ functions है उनके बारे में हम अभी बात करेंगे जैसे सबसे पहला function हमारे दिमाग में क्या आता है कि भीया contest elections political parties होंगी तो वो election contest करेंगी है ना मैंने बताया था ना शुरू में ही meaning में क्या बताया था कि भीया एक group होता है जो लोग एक collective good के लिए काम करता है अपनी policies को implement कराके और वो policies कैसे implement कराएगा election जीत के तो political parties का main काम क्या है election contest करना यानि कि इंडिया एक democratic country है तो जब वो democratic country है तो वहां पे election भी होंगे election होगा तो election contest कौन कर रहा है political parties चीज कंटेस्ट कर रही है है तो यह political parties क्या करेंगे election contest करेंगे है तो देखो वही सेम चीज़ जैसे मैंने तुम्हें बताया भी कि leaders कौन हो गए है तो यह leaders decide करेंगे कि भीया किस को ticket मिलना चाहिए election contest करने के लिए जैसे यहां पे आप अपने school का example लो school में सबसेदा पावर ना किस के पास है, principle के पास है तो principle करेंगे कि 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 क्लास का class teacher कौन बनेगा, यह principle ही decide करता है बाकी तो members ओर भी है तो वो leader हो गया तो ऐसे ही यहां पे कि कोन किस seat से election contest करेगा ये decision कौन ले रहा है leaders decision ले रहा है leaders decision ले रहे है कि उनकी political party से कौन election contest करेगा एक particular area से या constituency से तो contest election समझ में आ गया पहला काम क्या हो गया election contest करना दूसरा काम क्या होगा देखो the shape public opinion public opinion को कैसे shape करेंगे public opinion की बच्चा मैं बात बताओं तुम्हें तो यहां पर दिहान से सुनो कि इंडिया एक बहुत वास्ट लेंड मांस है बहुत बड़ा एरिया है इंडिया तो अब बहुत बड़ा एरिया है तो यहां पर कुछ लोग जैसे आप लोग यूपी में रह डेली में रह रह रहो यह नॉर्थ इंडिया के एक यह पार्ट में रह रह रहे हो हमें अपने स्टेक्ट के बारे में नहीं पता होता और ने कंगते नियू ईश्वालों को यह क्षोर्ण में दैक्ति और और टा बताएंगे आपके नेता अब वो नेता कहें है फॉलिटिकल पार्टी में तो दूसरा काम क्या हो गया बहुत पलीक को स्थिप करना कि क्या काम है बेसीकल ही कि वहां पे ऐता है तň हमें कुस ने बताया पॉलिटिकल पार्टी बताती है कैसे अपने भाषणों के थुरू अपने जो पैंफलेट बाढ़ती हैं उसके थुरू या जो उनका मैनिफेस्टो आता है एलेक्शन केंपेनिंग में उस टाइम पे कि भाई ये ये चल रहा है हम ये चीजे करेंगे है ना तो जैसे हम एक्जांपल लेते हैं कि कोई भी एक्जांपल लो क अबिए किसी पार्टि जो हो आके क्या करूंगा कि इस कूल्स जो हैं उनको डिजीटलाइज कर देंगे तो जो इसकूल सब भी तक गवर्मेंट डिज्टलाइज नहीं इनको डिज्टलाइज कर दिया जाएगा तो ये चीज अगलकि को अच्छी लगेगी तो वह उसको वो मुझे बास्केटबॉल खेलनी है तो मैं ये काम करूंगा तो पब्लिक ओपिनियों शेप कर लिया यानि कि सुसाइटी को यहां पर डिवाइड कर दिया ना पार्टिजन शेप जो मैंने बताया था कि एक वो बच्चे जो पढ़ाकू है ना जिन्हें पढ़ना बहुत विश्रुवात होती है जो मैंने तुम्हें बताया था उसके माला आता है help people to access government machinery and welfare scheme अब देखो यहां पर एक example समझो welfare schemes यहां पर चीज तो हमें पता है साफ-साफ कि जो government policies है हमें कितने लोगों को पता होती है कि government की policy है या नहीं अब यहां पर कोई हम example लेते हैं कोई small scale industry है उस small scale industry का कोई member जो है owner जो है वो जाता है bank में कि मुझे ऐसे करके लोन चाहिए अब बैंक उसका लोन reject कर देता है for example तो वह जाएगा अपने नेता के पास कि ऐसे ऐसे बात हो गई है अब मेरे को लोन जो है नहीं मिल पा रहा है मैं लोन लेने गया था तो मुझे लोन नहीं मिला तो हो सकता है वह नेता बताए कि जैसे फिलहाल government ने स्कीम चलाई मुद्रा स्कीम के थूँ आप क्या करो एप्लाई करो क्या पता आपको लोन मिल जाए तो यह हो सकता है अब मालो कहीं पर कोई जगडा हो जाए तो पुलिस यह जो हमारे administrators होते हैं हम उनसे बात करने से डरते हैं हम उनको समझते हैं वो राजा महराजा हो गया क सोच भी है लेकिन आप अपने जो नेता होते हैं उनसे बात करने से नहीं डरते क्यों नहीं डरते हैं आपको पता कि मैंने वोट दिया था इसको मेरे हमारे बीच में सी तो है यह हमने वोट दिया था तो यह हमारी बास सुनेगा तो इसलिए जो welfare schemes है government की वेरियस उनके बार कौन काम करता है political parties काम करती है political parties के कौन लोग जो members है उसके वह लोग भी करी बार काम करते हैं आप इन सकते हो अगली बार हमारी government फिर से आएगी तो क्या करोगे आप अगली बार फिर से इसको implement करा सकते हो अगली बार से यह और अच्छा काम करेगी तो ऐसे करके welfare schemes के बारे में बताया जाता है दूसरा जो elections हा जाती है democracy की beauty क्या है democracy की beauty बच्चा यह है कि हमारे यहां पे हम हमारे government से questioning कर सकते हैं कि आपने यह काम किया तो क्यों किया लेकिन अब हम तो political party है ही नहीं हम तो parliament में बैठे हुए हैं ही नहीं तो parliament में कौन बैठता है हमारे questioning करने के लिए opposition party तो यानि के दो party हो जाती है एक ruling party जो government चला रही है या run कर रही है दूसरी party जो ऊस government से questioning करेगी कि भहिँ आपने यह करा तो क्यों करा यह गलत है society के लिए है यह सारे के सारे काम कोन करता है opposition party अगर political parties नहीं हो तो सोचो कि opposition party पौम हो सकती है नहीं हो सकती है तो देखो यहां पर मैं तुम्हें एक बात बता दो कि opposition party बनने के लिए minimum votes जो चाहिए यानि कि minimum seats जो चाहिए लोग समन में वो total seats का 1 by 10 चाहिए 1 by 10 कैसे चाहिए यानि कि 543 seats है तो 54 seats उसके पास होनी चाहिए तभी वो party को major opposition party बोला जाएगा वैसे तो सारी party opposition हो जाती है लेकिन जो opposition leader बनेगा वो उसी party का बनेगा जिसके पास 1 by 10 seats होंगी तो यह कहानी तुम्हें समझ में आगी कि जो elections जीतती हैं वो ruling party हो जाती है और जो हारती है वो opposition party हो जाती है जो government से questioning करेंगी इसके बाद अगला function हमारा आता है forms and run government at different levels हम अगर इंडिया के context में बात करें तो इंडिया एक 80 फेडरल कंट्री है जहां पर एक से ज्यादा लेवल पर government है यह हम chapter 2 federalism में पढ़के आ चुके हैं कि इंडिया में तीन लेवल पर government है सबसे पहले लोकल फिर state फिर center तो यहां पर तीनों level पर government form होती है जैसे मैंने तुम्हें स्टार्टिंग में बताया था union level पे और state level और ऐसी local लेवल पर पी तो यहां पे कई बार क्या होता है political parties ही election contest करते हैं कई बार क्या हमेशा ऐसा ही होता है कि political parties election contest करती हैं general and state level पे और वह अपनी government form करती है local level पे जेनरली पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करती हैं, बहुत कम चांसिज होते हैं कि वो ग्राम पंचायत लेवल पर इलेक्शन कंटेस्ट करें हैं तो समझ में आ गई होगी यह चीज कि यह क्या काम है रन करना गवर्मेंट को डिफरेंट लेवल्स कानून बनाने में काम करती हैं, कानून में कैसे काम करेंगी बच्चा? हमें सबको पता है कि अगर हम पार्लेमेंट के कंटेक्स में बात करते हैं इंडिया में तो पार्लेमेंट में कितने हाउस है हमारे यहां पर बच्चा दो हाउस है एक हाउस है हमारे यहां पर लोकसभा और दूसरा हाउस है हमारे यहां पर राज्यसभा तो कोई भी लौ बनेगा तो वो लौ बनेगा कैसे या तो लोकसभा से start होगा, तो राज़सभा जाएगा, और अगर राज़सभा से start होगा, तो लोकसभा होगा, अब अगर इन दोनों houses से pass हो जाएगा, तो pass होने के बाद पहुचेगा वह किस के पास बच्चा, प्रेसिडेंट के पास तो अब अगर प्रेसिडेंट क्या कर देंगे इस पे साइन कर देंगे तो वो law बन जाएगा ठीक है? साइन करने के बाद वो law बन जाएगा, formulating laws of the country तो country के laws को formulate करने की बात की गई है कौन करती है? political parties पार्लेमेंट पे कौन बैठा है? election contest करने के बाद political parties ही बैठी है तो political parties जब उन्होंने जो policies बताई थी आपको election contest करने से पहले उनको law बनाएगी कौन? political parties तो ये political parties कैसे बनाएगी law? मैने तुम्हें बता दिया इस तरीके से bill लेके आएगी, bill पाहओ एक house से पास होगा, फिर दूसरे house में जाएगा फिर दोनों house से पास होने के बाद president उस पे sign कर देंगे और उस bill को law में convert कर देंगे, तो law बनाने का तरीका तुम लोगों को समझ में आ गया होगा आगे की कहानी समझो, आगे की कहानी क्या कहती है अगला function यह कहता है put forward different policies and programs अब government ने जो policies बनाई है उनको implement करने का काम भी किसका है political parties का ही काम है न तो जैसे mg नरेगा है mg नरेगा में जो policies बनी कि भई हाँ, decision लिया गया कि हम rural areas में 100 days के लिए क्या देंगे employment देंगे, तो 100 days के लिए जो implement देने की बात कही गई तो वो देने का काम कौन करेगा government ही करेगी न तो वो government कहां से बनी है political parties से तो जहां पे political parties होंगी तो different policies और programs को आगे बढ़ाने का काम भी कौन कर रहा है political parties करेगी यह हम अपने meaning में पढ़ चुके थे meaning में क्या पढ़ाता है एक group है जो collective good के लिए काम कर रहा है अपनी policies को आगे बढ़ा के कैसे election जीतने के बाद तो election जीता तो political party ने election जीता उसी ने अपनी government form की अपनी government form करने के बाद उसने यह सारे के सारे काम किये अब यहां पर अगला question है necessity of political parties तो देविया necessity कि अगर मैं तुमसे बात करूँ political parties की अब यहां पर एक चीज समझो कि भई यह person X है यह person Y है यह person Z है यह person A है इसने भी election contest किया इसने भी contest किया इसने भी contest किया इसने भी contest किया ठीक है यह भी जीत गया यह भी जीत गया ये भी जीत गया, सारे के सारे election जीत गया, अब इंडिया पे या किसी भी country पे decision लेने की power आती है, कि भई हमें decision लेना है, कि हमें दूसरे country से क्या खरीदने, हतियार खरीदने, For example, हम helicopter की बात करते हैं, ठीक है, USA में एक helicopter है, कौन सा, Apache, है ना, Russia की बात करें, Russia में एक helicopter है, M17, है ना, अब person X क्या था कि हम USA से खरीदेंगे, Person A क्या रहा है, हम Russia से खरीदेंगे, अब person Y क्या रहा है, कि भई मैं कहां से खरीदूँगा, China से खरीदते हैं, यह person Z क्या रहा है, कि नहीं यार, हम France से करीबते हैं, है ना, तो ऐसे करके, चारों अलग-अलग हो गए, Decision किसने लिया, Decision कोई नहीं ले पाएगा, अगर Majority नहीं आएगी, अब Majority आएगी कैसे, जब एक ही ideology के लोग बैठे होंगे, यह चारों की ideology अलग है, तो चारों की ideology अलग है, तो डिसीजन लेने में दिक्कत होगी या नहीं होगी, अब सोचो, Political Parties, अगर नहीं हर कोई Candidate Independent लड़ा है, है ना, सबसे पहली चीज़, Every Candidate in the Elections will be Independent, Independent हो जाएगा, so no one will be able to make any promises to the people about any major policy change, कोई वायदा नहीं करेगा, कि हाँ भई मैं देश के लिए ऐसा करूँगा, आपको employment दूँगा, या आपका ये फायदा करूँगा, ये फायदा करूँगा, ऐसे कोई वायदा नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसके पास power ही नहीं होगी, अब मैंने जैसे आप example बताया, कि भई, x, y, z, जो है, ये चार candidate है, इनके पास अलग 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 चीज़ों से इन्होंने implement करने की कोशिश करेंगे, तो क्या होगा, clash होगा, तो clash होगे, decision making बहुत जादा बेकार हो जाएगी, और अगर कुछ भी गलत होता है, ठीक है ना, कुछ भी गलत होता है, अगर हमारे पास political parties नहीं होंगी, इसलिए जरूरी होती है, हमारे यहाँ पर political parties, तो ये कहानी तुम्हें समझ में आई होगी, कि जरूरत क्यों है political parties की, देखो, दूसरा जो important part है कि political parties होने की वज़े से हमें क्या फाइदे होते हैं, वो हमने नुकसान पढ़ा कि कोई decision नहीं लिया जाएगा, अब फाइदा पढ़ो कि political parties होने की वज़े से फाइदा क्या होगा, सबसे पहले, representative democracy में political parties की बहुत जरूरत है, अब यहाँ पर तुम्हें दिमाब में question आजाएगा, सर, representative democracy क्या है, नाइंत क्लास में पहला chapter था न, what is democracy, why democracy, वहाँ पढ़ी दी न, democracy, एक direct democracy, और एक direct democracy, डारेक्ट democracy, जहाँ पे जो वहाँ की जनता है, population है, उससे referendum करा के decisions लिय जाएंगे कि क्या सही है, क्या गलत है, ठीक है, representative democracy जैसे इंडिया में बहुत बड़ी population है, तो हम यहाँ पर direct democracy को implement नहीं कर सकते, तो हमने क्या करा, हमने करा, representative democracy, यानि के indirect democracy की हमारे representative, parliament में बैठेंगे, और वो जाके हमारे बहाँ पे decisions लेंगे, कि भाया, यह चीज है, और यह चीज ऐसे होनी चाहिए, तो वो हो गया, representative democracy, तो democracy होगी political parties में, तो representative democracy बनेगी, यहाँ पर क्या होगा, responsible government बनेगी, अब आज की date में, जैसे क्या NDA government, यानि के National Democratic Alliance, जो है, वो ruling में है, यानि के BJP की party ruling में है, तो इंडिया में फिलहाल कोई भी decision लिये जाते हैं, तो उसक के लिए कौन responsible है, वही responsible है, तो इसी को बोला गया है, responsible government, यानि कि जो भी decision making power है, या decision taking powers है, वो सारी की सारी उसी के पास है, अगर उनकी वज़े से कुछ भी गलत या सही होगा, तो वो कौन हो, उसके लिए responsible कौन होगा, वो political party होगी, दूसरा justify और oppose them, ठीक है, means हमारे पास एक फायदा हो रहे है, कि opposition party होगी, तो वो उनको oppose भी कर सकती है, और वो उनको justify भी कर सकती है, कि हाँ ये सही था, इनका जो decision था, ये ठीक था, तो नहीं तो ये खीचातनी चलती रहेगी, कि हाँ भी नहीं, ये गलत हो गया, ये सही हो गया, तो यहाँ पर ये तुम लोगो को समझ में आ गया होगा, कि जरूरत क्यों है, अगर नहीं होगी, तो कोई responsibility नहीं लेगा, कोई government नहीं फार्म कर पाएगा, और कोई एक दूसरे को, हर कोई एक दूसरे को oppose करेगा, उस condition में तो, हैना, कि मैंने अच्छा करा था, इसने विकार करा, तो, सोचो, 543 मेंबर्स ह इंडियन पार्लेमेंट में, लोकसभा में, 543 रही है, 543 इंडिपेंडेंट हो जाए, तो, सोचो, क्या chaos मचेगा, हैना, अभी तो, इतना तगड़ा chaos मचता है, कि वो एक दूसरे को पर कुछ भी उठागा, तो, लेकिन सोचो, कि इतना chaos मचेगा, क्या होगा, उस condition में, तो पॉलिटिकल पार्टी की जरूरत क्यों है, उनके काम क्या है, उनका मतलब क्या है, ये तो हमने पढ़ लिया, लेकिन, अब कितनी पॉलिटिकल पार्टी होनी चाहिए, ये हमें कैसे पता लगे, कितनी पॉलिटिकल पार्टी ठीक हैं, या कितनी पॉलिटिकल पार्टी गलत हैं तो देखो यार अगर मैं डेमोक्रेसी की बिल्कुल बात बताऊं तो सबसे पहले तो मैं पहले यहां पर थोड़ा सा पढ़ दो ओवर्विव लो फिर मैं तुम्हें नाइंथ क्लास का एक एक्जांपल बताऊंगा कि डेमोक्रेसी में क्या है फ्री टू फॉर्म ए पॉलिटिकल पार्टी यानि कि अगर आप डेमोक्रेसी में हो तो आप एकदम फ्री हो किस चीज से फ्री हो आप फ्री हो कि भीया आप कोई भी पॉलिटिकल पार्टी बना सकते हो तो इंडिया में अप्रोक्सिमेट 750 पॉलिटिकल पार्टी जो रजिस् पार्टीज वो होंगी जिनके पास एक special political symbol होगा जैसे तुम्हें यहां पर दिखाई दे रहे हैं यह सारे सारे recognized party है registered parties है कि हाँ अभी उन्होंने register करा लिया है कि हम election contest करेंगे लेकिन अभी तक election contest नहीं किया है एक भी बार तो वह रिकोगनाइज नहीं है कि हाँ यह political party election contest करती है यह नहीं करती है इसके बाद की पहां कानी समझो यह जो मैंने तुम्हें नाइंध क्लास का example चाइना का तुम्हें पढ़ा कि चाइना इस वन पार्टी सिस्टम हमारा कोशन क्या था how many parties should we have हमारे पास कितनी parties होनी चाहिए अगर मैं democracy की बात करों तो सोचो कि यहां पर जो हमारे पार्टी है कौन सी पार्टी है National Communist Party NCP बार में चुन कम्म्मेंसट पार्टी है तो कि सी को भी अगर election contest करना है तो उसके साथ दिक्कत क्या है अगर कोई भी election contest करना चाहता है तो सारे के सारे election इसी पार्टी की ideology के अंडर में होंगे है ना means आपको election contest करना political party बनाओ बेफिक्ष होके लेकिन इन दा एंड आपको वह प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप् तो डिमोक्रेसी का फायदा क्या हुआ तो डिमोक्रेसी में क्या जरूरी है बच्चा कम से कम दो पार्टी तो हो यानि कि इसको इस तरीके से समझो कि डिमोक्रेसी ट्रू डिमोक्रेसी हम उसी को बोलेंगे कि जहां किसी केंडिडेट के जितने जीतने के चांसिस है उतने उसक से बात करूं अगले दो कंट्रीज हमारे USA और UK यह कैसे बच्चा बाइपार्टी सिस्टम है यहाँ पे दो मेजर पार्टीज हैं पार्टीज और भी हैं लेकिन दो मेजर पार्टीज हैं जो हमेशा गवर्मेंट फॉर्म करेंगी जैसे USA में रिपॉब्लिकंस और अछे में क्या चैस DetITY में क्या फाइदे हैं अब हम बात करते हं हमारे इंडियाchny की तो इंडिया जैसे कंट्रीज की बात करें तो हमारे हैं मल्टी पार्टी सिस्टम हैं अब वह सुरू में बताया अभी तुम लोगों को कि अप्रोग्सीमेट 750 पार्टी आ सब्सक्राइब एक चीज है कि भी या कोस कोस पर पानी बदले और अईसे करके कहावत है कि भी यह कोस कोस पर आप थोड़ी सी दूर जाओगे तो आपको एकदम से कहते हैं ना हम जो हमारा डायलेक्ट है वो एकदम चेंज हो जाएगा तो इतने सारे तो पिकेशन है एप евид र रएयगों संदिन रिली इन्टार डीय शांट में होगक कास्ट को हम अब्सक्राइब अब सोच आरे ने को प्रकॉट में ल पन सकती हैं तो हर किसी को मौका मिले तो इसलिए इंडिया क्या किया मल्टी पार्टी सिस्ट्म को अपना या ऑर मल्ải के अलावा फ्रांस एक ऐसा कंट्री है जहां पर मल्टी पार्टी सिस्टम है उसके बाद बात करते हैं कि देखो वही चीज जो मैं बता रहा था तुम्हें भी कि जो पार्टी सिस्टम कंट्री कंट्री क्या है करती कि कैसे है यह इसमें बहुत सारी चीज़े रोल प्ले Başर रोल्ली छायईगा थे बेसिस पर दिविजन हो जाएगा तो यह सोशल डिविजन हो गए रिजनल डिविजन प्लेस ऑफ बर्थ भीया मैं यूपी का रहने वाला हूं मैं हर्याना का रहने वाला हूं मैं जारगन का रहने वाला हूं तो यह बहुत सारी की सारी चीज़े डिवाइड हो जाएगी है न बनानी चाहिए इच नोट भी चेंग वरी गुटी इच कंडिया डवल्प से पाय मुट्री शेंड तो युक्टील इसे इंडिया के काम नहीं चला सकती थी इतना डाइवर्सिफिकेशन है है ना तो इसी लिए इंडिया धीरे-धीरे एवोल्व होता है किसमें मल्टी पार्टी सिस्टम में है ना तो यह तुम्हें समझ में आ गया होगा पूरी की पूरी कहानी इसके बाद की जो कहानी है हमारी वच्चा इसके अगर तुम यहां पर देख रहते है कि अगर मैं यहां पर तुम से फर सेकेंट करने को तो तुम्हें रहां कि यह सकेंट है यह Can अब इन्हों ने कहा कि अगर हम दोनों मिल जाएं तो हम दोनों मिलके इससे उपर निकल जाएंगे और हम अपनी गौवर्मेंट फॉर्म कर सकते हैं तो कॉंग्रेस और GDS ने हाथ मिलाया तो अब यह वन हो गया यह दोऊई हो गया तो अब यहां पर यह लोग कर हैं दो लोग मिलके तो इसी को क्या बोला गया और coalition government बोला गया है तो यानि के coalition government क्या हो गया formed jointly by more than one political party जब एक से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी मिल जाएं तो क्या बनाती हैं कोईलेशन बनाती है के ना सर इन्हें कोईलेशन क्यों मनाना पड़ा जब इसके पास सीट जादा थी कोईलेशन इसलिए मनाना पड़ता है बच्चा कि हमारे constitution में एक चीज बताई गई है कि जब तक किसी पार्टी को absolute majority नहीं मिलेगी तो वो government form नहीं कर सकती यानि कि अब यहां पर question arise हो जाता है कि sir absolute majority होती क्या है absolute majority को धिहान से समझना बच्चा है absolute majority कुछ नहीं है 50% plus 1 है of total strength total strength का 50% plus 1 ठीक है total strength का 50% plus 1 अगर किसी पार्टी को मिला है तो ही वो government form कर सकती है otherwise वो coalition form कर लेगी जैसे इंडिया में मैं अगर तुम्हें example दूँ इंडिया में लोग सब हमें जो total seats से बच्चा वो कितनी है 543 है अब 543 का 50% plus 1 निकालोगे तो आप क्या निकालोगे देखना 272 plus 1 निकल के आएगा यानि कि किसी political party को कम से कम अपनी government form करने के लिए कितनी seats चाहिए लोग सब हमें 273 उस political party के members होने चाहिए जो selection जीत के आए हो अगर ऐसा नहीं होता है तो उस condition में for example कि पार्टी एक्स है वाई है जैड है ठीक है पार्टी एक्स के पास है 173 seats इसके पास है 200 seats और इसके पास है 100 seats ठीक है for example तो अगर यह दोनों मिल जाएं तो यह government form कर सकते हैं या फिर यह दोनों मिल जाएं तो government form कर सकते हैं तो यानि कि minimum जो यह number है इससे जादा number possible हो तभी coalition government बन सकती है means अगर किसी पार्टी को absolute majority मिल गई है तो coalition नहीं बनेगा याद रखना है ना coalition किस condition में बनेगा देखो if no party gains majority in general election ध्यान से सुनना if no party gains majority in general election अगर किसी पार्टी को general election में majority नहीं मिलती then more than one party will merge with each other and form a coalition government हिंदी में समझो इसको बोलते हैं गठ बंधन सरकार जिनोंने आपस में गाठ बांध ली हो जब धागा होता ने धागा टूट जाता है उसको तो तोड़ते उसको जोड़ते हैं तो कैसे एक नोट बन जाती नहीं हाँ पर तो उसी को बोला गया है coalition government या गठ बंधन सरकार यानि कि if no party gains absolute majority in general election अगर general election में किसी पॉलिटिकल पार्टी को कोई majority नहीं मिली है absolute majority नहीं मिली है तो वो क्या form कर सकती है coalition government तो यह जो condition है यह उस condition में मैंने तुम्हें बताया है जब किसी पार्टी को क्या नहीं मिला है absolute majority नहीं मिली है आर्टिकल 324 दिया है इंडियन कॉंस्टिटिशन में जो बात करता है इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया की तो भारते चुनाव आयोग जिसको हम बोलते हैं आपको अपनी पॉलिटिकल पार्टी बनानी है तो आप जाओगे इलेक्शन कमिशन के पास है ना तो इलेक्शन कमिश पार्टी तो समझ में आ गया कि रेजिस्टर तो बहुत सारी हो सकती है लेकिन रिकोगनाइब कुछ हो सकती है तो मैंने जैसे तुम्हें बताया कि 750 से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टी आप इलेक्शन कमिशन बट समझा थी अब इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया है क्या इल मतलब क्या है यहां पर अटनॉमस मतलब क्या है फ्री बॉडि किसे में सब्सक्र contradiction करती है इसके उपर कोई pressure नहीं ऊपर कशी और नहीं किसी और कर पेशर तो इसको बोला गया है ऐं उटोनिम ह desक बोडी तो यानि कि autonomous body तुम्हें समझ में आ गया independent body है जो independently काम किरती है किसके लिए नेशनल पार्टी में एंड स्टेट पार्टीज अगला جंद में आता है नेशनल पार्टीज और स्टेट पार्टीज अब देखो अगर हम वह से जाज़ा दो फेडरल कंट्रेस्ट है तो कुछ जो हैं पार्टीज एक पर्सेपाइब्स होगी तो उसको आपकिन को सब्सक्राइबirk एक पर्सेट लॉट हो priority में एक सैट पार्ट्य चेथर इंसप्रस कोणिड़एबीऊ जाए लॉट और तो उसको बोल देंगे हम state party और कुछ होंगी जो एक से ज़्यादा state में famous होंगी तो उनको हम बोल देते हैं national parties एक तरीके से यह तो simple freedom थी national party और state party समझने के लिए यानि कि एक particular state में famous है तो वो state party जो national level पर famous नहीं है ठीक है लेकिन अगर वो बहुत सारे state में famous है तो उसको national party भ क्या क्या conditions है तो वो condition समझो क्या condition है national party बनने के लिए जैसा कि तुम्हें पता लग गया होगा यहां पर देखो द्यान से दो चीज का द्यान रखना यहां पर मैंने old लिखा है यहां पर end लिखा है यानि कि यह condition one जो है और condition two जो है दोनों में से एक भी condition हो जाएगी तो उस it is mandatory यह condition जो है बच्चा यह mandatory है ठीक है और यहां पर इन दोनों में से कोई भी एक condition हो तो देखो जैसे पहली condition क्या कहा गया है कि at least six percent of the total votes इन लोग सभा लोग सभा में total seats कितनी है बच्चा 543 है और इन 543 seats पर जो total voters है उसका six percent जितने vote डले फोर एक्जांपल voters तो बहुत जादा है अब उन voters में से सिर्फ कुछ लोगों ने vote डाला हमारे आपर तुमने देखा होगा कि जो election का ratio रहता है voting का ratio रहता है वो 60 to 70 percent के प्रॉक्स रहता है तो लगबग 30 percent लोग वोट नहीं डालते तो वो जो 70 percent लोगों ने vote डाला है उसका 6 percent यानि कि जो total votes डाले गए हैं लोग सभा के election में उसका 6 percent votes इसको मिल जाए एक condition तो यह है या और यानि कि इन दोनों में से एक ही condition जो assembly election है चार स्टेट के है ना जैसे state UP हो गया बिहार हो गया पंजाब हो गया राजस्थान हो गया और MP हो गया for example यह state हो गये one two three four five five state हो गये तो इन में से कोई भी चार स्टेट के total votes के 6 percent इनको मिल जाए हैना कोई भी चार स्टेट के total votes के 6 percent इनको मिल जाए तो उस condition में वो national party के लिए eligible हो जाएगी या तो लोग सभा के election में जो total votes पढ़ें उसका 6 percent यह जो चार स्टेट हैं उनके चार स्टेट के वोट का 6 percent इनको मिल जाए तो यह eligible हो जाएंगे किसके लिए national party बनने के लिए लेकिन एक mandatory condition क्या लगा दी कि भी या four seats लोग सभा में कितनी है ना कहा पर लोग सभा में कितनी चार सीट उनके पास आने चाहिए यानि कि इस 543 में से four seats उनको क्या करने पड़ेंगी वान करने पड़ेंगी जीतनी पड़ेंगी तभी वो national party बन सकती है otherwise national party नहीं बन सकती ठीक है इसी के basis पे हमारी NCRT में हमें साथ तरह की national party बताई गई हैं तो उन national parties के बारे में थोड़ा सा पढ़ देते हैं questions past में नहीं पूछेगा हैं लेकिन इस बार syllabus कम है तो शायद पूछ ले तो इसलिए मैं तुम्हें यह बता देता हूं कि parties की main ideology क्या है कैसे बनी क्या है तो देखो बच्छे नेशनल party बढ़ते national party में सबसे पहले जो नाम आत थी कि A.O. Hume ने बनाई थी किस ने बनाई थी बच्छा A.O. Hume ने बनाई थी जाहर सी बात है 1885 में बनी थी तो वर्ल्ड की कुछ बहुत पुरानी parties में से एक party है ठीक है basically जो leadership जवहालाल नहरों ने बनाई और यह क्या सी चाहते थे secular democratic republic इंडिया चाहते थे democracy का मतलब तुम्हें सबको पता है जहाँ पर government चुनने की छूट होती है election के थूँ रेपबलिक जहाँ पर country का head जो है वो भी elected होगा secular का मतलब क्या हो गया कि इंडिया जो है वो एक ऐसा country होगा जो हर religion को equality की नजर से देखेगा किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करेगा particular religion के business पर यह होता है secularism अब ideology कैसी है centralist ideology या centrist ideology तुम पढ़ोगे इसके बारे में तो अब यहाँ तुम्हारे दिमाग में question आ जाएगा कि सर centralist ideology क्या होती है तो देखो तीन तरह की ideology हम पढ़ते हैं बच्चा एक होती है हमारे पास left एक होगी right जाहिट सी बात है एक होगी center यहाँ पर याद रखना left को इस तरीके समझो pro changer जो society में change चाहते हैं उनको क्या बोला गया है leftist है ना right क्या चाहते हैं no changer यानि के यह change के बहुत खिलाफ होते हैं कि change हो भी तो बहुत slowly हो और center क्या होते हैं यह neutral होते चेंज होगा तब भी ठीक है नहीं होगा तब भी ठीक है यह centrist ideology होगी तो Congress क्या है एक ऐसी पार्टी है जो चाहती कि society में change हो तब भी हमें कोई दिक्कत नहीं है तो इसको तुम लिंक कर सकते हैं अपने कौन से चैप्टर से रश्यन revolution से तो तुमने वहां पर सबसे पहले पढ़े थे कौन लिब्रल सब्राइटे ना तो लिब्रल सो समझ लो जो सोश्लिस थे socialist जो थे वो basically leftist थे society में change चाहते थे और कहते कि जो property है वो सब में divide हो जाए working class को फायदा मिलना चाहिए ये सारी की सारी चीज़े leftist चाहते तो ये socialist ideology हो जाएगी rightist ideology वो हो जाएगी जैसे conservatives वो चाहते थे society में change हो बहुत slow हो इतनी fast नहीं होना चाहिए और जब society में change हो रहा है तो अपने past को धिहान रखा जाए है ना conservatives याद होंगे तुमें फिर centrist में क्या था centrist में किसको बोल सकते हैं एक तरीके से हाँ centrist को तो ये अलगी चीज़ है हाँ centrist को तो ये अलगी चीज़ है तो यहां पर Congress को कैसी पार्टी बोला गया बच्चा centrist पार्टी बोला गया है इसके बाद की कहानी समझो अगला नाम आता है मारे सामने BJP भारते जनता पार्टी का 1980 में भारते जन संग के नाम से जानी जाती थी और अब किस नाम से जानी जाती है भारते जनता पार्टी के नाम से जानी जाती है basically किसके उपर cultural nationalism है ना तो थोड़ा सा right ideology बोली जाती है इसको कि पुरानी चीज़ें नहीं छोड़नी चाहिए हम एक basically हिंदुत्वी यानि जो एक ही कल्चर के लोग है अगर जैसे इंडिया में अगर हिंदूस हिंदूस होंगे तो country में unity बढ़ेगी उससे इनका मानना यह है कि एक ही कल्चर को जादा support करेंगे तो एक ही कल्चर को support करने की वज़े से क्या हो जाएगा unity बढ़ेगी अगर एक अलग-अलग culture के लोग होंगे तो वहाँ पे unity नहीं होगा country disintegrate होने के chances ज्यादा है इनके दो major point थे एक तो जम्मो इंड कश्मीर जैसे तुम्हें पता है जम्मो इंड कश्मीर अभी तक कुछ ताइम पहले तक यानि के 2019 से पहले तक क्या था जम्मो इंड कश्मीर एक ऐसा state था जिसका अपना अलग constitution था अलग flag था अलग anthem था लेकिन अभी 2019 में इसको खत्म कर दिया गया है तो यह जो मुद्धा था यह खब तो दो कोड़् बिल हैं एक हिंदू कोड़् बिल जो हिंदू आइडिलोजी के साब से बनाया गया एक Muslim कोड़् जो Muslims के कल्चर के साब से बनाया गया इनके डिमांड क्याए कि यह खत्म करके एक ही करो जब हम secular country है तो सबके साथ एक ही होना चाहिए तो यह बारे में बात की गी है 1998 में इन्होंने सबसे पहले नेशनल डेमोक्रेटिक अलाइंस बनाया था मैंने बताया था ना कॉलिशन गवर्मेंट में दो कोईलिशन फेमस है एक एंडिया नेशनल डेमोक्रेटिक लाइंस उसमें अगली जो नेशनल पार्टि आती है वह कौन सी आती है और इंडिया त्रनमोल कॉंग्रेश एईटी सी ममता बनार जी ने 1998 में बनाई थी और 2016 में इसको नेशनल पार्टि बना देगा जो कंडिशन हमने पढ़ी नेशनल पार्टि की क्या 6% वोट हो या तो लोकसभा में या फिर 6% वोट हो चार स्टेट के असेम्बली एलेक्शन में और साथ ही साथ 4 सीटे होनी चाहिए लोकसभा में उन कंडिश दोनों को मिलना चाहिए दोनों को कहा था तनना सल ना वें किसरे संत्र पावर रहे है तो इसलिए यहां पर यह थोड़ी सी एक्टेव है फिर बीस्पी की बात करते हैं बीस्पी 1984 में किसने काशी नाम लीडर थे जिन्हों पनाई थी फिलहाल जो मेजर लीडर है इसकी वह कौन है मायावती है ठीक है बैसी कि फेमस कहां कहां पर यह पार्टी यूपी दिल्ली और पंजाब में फेमस है ठीक है किसके लिए और बैसी किसकी फोलो करती है यहां से कोशन पूछा जा सकता है तो इनके नाम याद रखना क इसकी आइडिलोजी को यह फोलो करके यह पार्टी बनाई गई थी है ना भेमरा ओमेट का फादर ओफ इंडियन कॉंस्टिटूशन भी कहा जाता है ठीक है और जो तिबा माहत्मा फूले इनकी बात की गई है और पेरियार और रामसावी नहीं करकी बात की गई है जिन्हों नहीं कि जब तुम रश्यन पढ़ रहे थे 1917 में तो वहां पर एक आदमी की एंट्री पढ़ी होगी तुमने व्लादमिर लेनिन बॉल्चविक पढ़े थे ना तो वह बॉल्चविक वाले जो व्लादमिर लेनिन थे उनकी आइडिलोजी को फॉलो करती है काल मार्क्स को भी कईलोल इसम और कम्यनिस्म को ऋनुके शद्री उनना थे याद रहना है कंब्लिजिस्म को कोह ओनो करें निक हो जाता है गघृट्वं क्या हूं कि है नहीं कोइक सबको है कंगे सब कर貌द्र ठामिलाड,ार,फिर्प्रदेश और इस party के ideologies में कुछ differences आते हैं किसके साथ अपने ही लोगों के साथ तो एक नई पार्टी बन जाती है 1964 में Marxism-Lenism में same ideology CPIM लेकिन वो basically communist party थी और ये कैसी party बन जाती है centrist party बन जाती है neither rightist or not leftist तो basically secularism welfare of weaker sections and minorities के बारे में बात करती है वहीं सेम चीज है लेकिन थोड़े नहीं तरीके से हरा तो 1964 में जो CPI है उसी में division होता है और नहीं party बन जाती है इसके बाद की कहानी पढ़ोगे तो national parties में अगना नाम आता है नेशनल कॉंग्रेस पार्टी NCP इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के एक लीडर शारत पवार में लीडर है वो 1999 में अलग हो जाते हैं कॉंग्रेस से और कॉंग्रेस से अलग होने के बाद गानियन secularism को एक्विटी सोशल जस्टिस और फेडरलिस्म को फेडरलिस्म को फेवर करते हैं और कहां-कहां पर इनकी presence है महराश्र में गाले मनिपूर और असम में इस party की presence है ठीक है इनके symbols और क्या याद रखोगे कि major leader कौन है कब बनी और कहां-कहां पर प्रेजेंस है यह कोशन शायद पूछा जा सकता है इस बार अब इस्टेट पार्टी की बात करें जैसे मैंने बताया कि जो फेडरल कंट्रीज होती है फेडरल कंट्रीज में थोड़ा सा डिफरेंस आ जाता है किसके basis पर कोई पार्टी प क्यों अब каких आई जाती इतनी इंहिमें रीयो नहीं नहीं उ udaी जाती ती तो वो क्या करती इत्स है इसंध में वेग्स चैशलेघ सेके अपरीट्ण पनूइन धे भी इसते दो शुरुshe और वह है तो सब लोग जनरली कॉंगेस को सपोर्ट करते थे उस टाइम पे अधीरे धीरे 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 लिए चावल कितने दिन खाया जा सकता ना कोई भी इधेली नहीं खाया सकते तो एक पार्टी को कितने दिन जे लेंगे तो लोगों ने कहा कि नहीं भाई हम regional parties बनाना शुरू करते हैं तो अब regional parties बनी तो धीरे धीरे वहाँ पे national level की politics change होने लगी क्योंकि यहाँ पे alliance बनने लगे state parties के साथ यानि कि coalition government form होने लगी क्यों होने लगी क्योंकि भी यह state में भी national parties को अपनी presence दिखानी होती है और state में state parties का बॉल बाला जादा होता है तो उनके साथ यह क्या हो जाते है अब देखो यहाँ पे जैसे state party बनने के लिए क्या शर्ते हैं सबसे पहला देखो 6% वोट्स चाहिए किसका legislative assembly में फोर एक्जामपल जैसे उत्तर प्रदेश में election हो रहे है तो उत्तर प्रदेश की जो assembly elections है उसका 6% इनको मिल जाना चाहिए और साथ ही साथ two seats इन्हें कहाँ पे यूपी के election हुए है तो यहाँ पे two seats में मिल जाने चाहिए इनकी assembly में कहाँ पे legislative assembly में विधान सर्वा में दो seat जीतने के साथ साथ total votes का 6% इनको मिलेगा तब वो state party कहलाईगी अब देखो इंडिया का मैब दिखा रख रख है तुमारे तो यहाँ से कोई भी दो part तब लेना जैसे यहाँ पर देखो आम आदमी party का नाम दिया हुआ है है ओर तो साइकल का नशान कोई और बन जाते हो तो तो यूनीक Variगा लग बन शेद यहीं इते हैं ने कानी को लिए जिलसे ब्यटर सबस् ्ट मेंट। की क्या चाहिता है यहीं हो दो हो इंडको से कुछ eman लिए खाइबगे अर्ग है सब्सक्atif भाति उसक्ट कोरते हैं तो तुम संबर सकते हैं कि पढ़ा था, challenges to political parties, भाई, challenges country के सामने नहीं है, political parties के सामने भी है, तो अब वो challenges क्या क्या है, उनके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, तो उन challenges की बात करो, तो जैसे सबसे पहला challenge क्या है हमारे सामने, भाई देखो, all over the world, people express strong dissatisfaction with the failure of political parties to perform their functions well, धीरे धीरे जो ये वाइदे करती हैं, political parties, तो वो वाइदे धीरे धीरे पूरे नहीं हो पाते, तो लोग उस party से खुश नहीं रहते, तो dissatisfy होने लगते हैं, popular dissatisfaction and criticism has focused on four problems, main चार problem है, वो हम अभी discuss करेंगे, कौन को सी चार problem है, political parties need to face and overcome these challenges in order to remain effective instruments of democracy, अगर democracy में effective instrument रहना है, काम करना है, तो इन चीजों के उपर से overcome करना पड़ेगा, यानि कि इनको खतम करना पड़ेगा, अब वो चार challenges फोन कौन से हैं, internal democracy नहीं है, dynastic succession है, money and muscle power है, और lack of meaningful choice है, अब इन के बारे में detail में पढ़ते हैं, क्या-क्या, तो जैसे lack of internal democracy, lack of internal democracy को ऐसे समझो, कि हमने तीन components पढ़े, leaders, members और followers, तो इंडिया में, मैंने जैसे तुम्हें इंडिया और USA के example बताया, तो इंडिया में main role किसका है, leaders का, leaders decide कर यहां से election contest करेगा, members से कुछ नहीं पूछा जाता, तो यानि कि country में democracy की बात करें, लेकिन अपने political party में democracy नहीं है, इनके अंतर है ना, लेकिन USA में किया है, वहां पर members decide करें कि उनका leader कौन बनेगा, तो यानि कि वहां पर internal democracy है, क्योंकि वहां members के पास power है, तो यहां पर members न internal democracy, तो यह तुम्हें समझ में आ गया हुआ, है ना देगो, all over the world there is a tendency in political parties towards the concentration of power in the or few leaders at the top, parties do not keep membership registers, do not hold organizational meeting and do not conduct internal elections regularly, ordinary members of the party do not get sufficient information on what happens inside the party, जो normal लोग है उनने को information मिल ही नहीं पाती ही कई बात, तो यह कुछ दिक्कत हैं internal democracy में, अगला point समझो क्या है, dynastic succession, मैं नेता हूँ, तो मेरा बेटा भी नेता बनेगा, फिर उसका बेटा नेता बनेगा, तो इसको बोल देते हैं nepotism, तुमने सुना होगा, nepotism क्या है कि अपनी family members को support करना, कि मेरे अभी जैसे कुछ parties के अगर आप नाम लेते हो, तो उसमापको दिखा parties do not practice open, transparent procedure for their functioning, there are very few ways for an ordinary worker to rise to the top in a party, नहीं परे मेल सबस्खेते कि तो नहीं नहीं पारतों चासी नहीं परे ना घट्य क pomëny क suits a नहीं मालीक्त भारा भाए न्यू नहीं पार्टी लेकिन रही अदिक्क लेडल बने वननाा तो यह दिखकत बहुत पुराने पुराने देप्सक्रान ज्यूट सकते हैं उनका यह केंड रोल यह देइड्केल are वेस। व यहनु कि जो उन्हें बहुत सारा पैसा दे मैं मुझीा पैसा मिलेगा मैं आपको strikes देढो को छूट पेत ने टाल header अब कुछ अमीर लोगों ने जो पैसा दिया हैना अडानी जी ने गिफ्ट दिया कि यार देखो मैं आपको गिफ्ट दे रहा हूं एक परसन एक्स को कि भाई मेरा को लगता है कि आप देश के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हो तो मैं आपको कुछ फंडिंग दे रहा हूं तो मैंने आपको एक हजार करोड रुपए दे दिये अब कल को आपको पता है अडानी जी ने इलेक्शन में आपको एक हजार करोड रुपए दिये अब अडानी जी कहते है यार मेरी ये फाइल पास कर दो न जरा परसन एक्स से फाइल पास करेगा या नहीं करेगा तो बिल तेरे से लोग डरते हैं तू इलेक्शन कंटेस्ट कर तू जीत जाएगा तो मनी एंड मसल पावर का बहुत बड़ा रोल है लेक ओफ मिलिंग्फुल चॉइस है ना वेराइटी की कमी है है ना खाने का मेन्यू है मारे पास उसमें वेराइटी की कमी है अब फोर एक्जांपल उफ्जां ने आपर बहुत सारे तरीके कि घाने की चीजे हैतो है तो चूस करना एजी रहता है जैसे तूह पताहिए है यह सब्सार कँल्यों का मैं चालों को सब्सक्राइजर तो आपको पताHE यहां तो अच्छों मेरा बेक्फास्ट कर लेता हूं मेरा डालोटी खाने का म तो तुम क्या कोगे कि या चलो जो मुझे सबसे अच्छन उरस लगता वही खा लेता हूं अगर वराइटी होगी तो वराइटी में से तुम्हें चूज करना एजी रहेगा तुम्हें पता है सारी की सारी चीजें एक सी ही है पहले तो अलग-अलग आइडेलोजी थी लेकिन सब जनेरली इसभी पॉलिटिकल पार्टीज की आइडेलोजी लगबग सेमरे सेम होती जा रही तो हमें चूज करने में दिकत होती है दिकत है तो क्या है तो हम लोग कहते कि हम इसको वोट लेदे देते हैं काम ख़त्म बस ठीक है इसके बाद आगे की कहानी क्या कहती है हमा होनी चाहिए उसके बारे में बात करेंगे तो यहां पर सबसे पहला पॉइंट है constitutional amendment कि सम constitution में कुछ amendment किये जाए जिससे पार्टी को हम क्या कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं सुप्रिम कोड ने कुछ ओडर दिया है कि कंटेस कंट जो सब्सक्राइब करें एलेक्शन कमिशन क्या करना है नेसिसिटी कर दिया एलेक्शन कमिशन ने कि वह आप अपना income tax return करो और जो internal elections होते हैं उनको हेल्ज कराओ लेकिन वह सिर्फ नाममात्र को थे अब जैसे से पहले पढ़ते हैं यह एंटी डिफेक्शन लो हिंदी में बोला जाता है दल बदल रोकने वाला कानून या दल बदल प्रती रोधक कानून इस कानून के साथ क्या था कि भाई जो मलेज और एंपीज हैं इलेक्शन जीतने के बाद पार्टी चेंज कर लिया करते थे को यहां पर इमिज दिखाई दे रही है तो में अमुल ने काटून बनाया था उस टाम पर आया राम गया राम हाय राम यानिके एक नेता जी है जब भी इलेक्शन जीता था कोई पार्ट काुऌचले के दो आखा की जाँ यह कि pulling for making वो जिसमें चले अच्छा इसे करके वो यह सब जो कमें करो क्या यह सां के साथ दोखा है आप ने दिय आप पर्टी-मेंडीय आई सब्सक्राइब को incentiv तो पसंदी दी थे gi Vox तो एक आपके साथ दोखा हुआ ना तो हमने पार्लेमेंट में एक अमेंड मेंडमेंट किया कौन सामेंडमेंट था 52 अमेंडमेंट एक्ट था यह कब हुआ था पच्छाई एक्ट 1985 में हुआ था तो ये जो 52 अमेंडमेंट एक्ट था 1985 में किस चीज़ को रोकने के लिए डिफेक्शन को रोकने के लिए कि अगर कोई एलेक्शन जीतने के बाद अपनी पार्टी चेंज करता है तो क्या होगा उसकी मेंबर्शिप कैंसल करती जाएगी यानि कि वो MP या MLA नहीं रहेगा वहाँ पे उस पर्टिकुलर सीट पे दोबार ऐसे एलेक्शन होगा फिर क्या है यही चीज़ है विल भी लूज दा सीट इन्दा लेजिसलेचर यह लोक आप इंप्लिमेंट वो 1985 में इंप्लिमेंट हो गया था कि कोई पार्टी कि जो नेता लोग हैं उनसे कहो कि उनके उपर कितने क्रिमिनल केसीब हैं उसके बारे में वो बता है और उनके पास कितनी प्रोपर्टी है उसके बारे में वो बता है अपना जो नोमिनेशन करते हैं उस पीं उन भलखो लेकिन इसमें धिक्कत है कि बहिया system of check नहीं हम चैक क के पास कितनी प्रोपेटिय का भी पता करा नहीं करा हम लोग नहीं देखते तो सुप्रिम कोट ने कहा था तो लेकिन इसके साथ कुछ फायदा नहीं है पर सुप्रिम कोट ने चीज और एड करवाई थी यहां पर कि आप कि एलेक्शन कमिशन से कहा कि आप नोटा इंक्लूड करो यानि कि जो एवियम होती है आपकी तो यहां पर जो ओप्शन्स होते हैं यह लास्ट ऑप्शन है इसको हमेशन नोटा बना कर अपको तो नोटा को जो इंडिया में बेसिकली इंट्रूद्यूज किया गया तूथा थ इंट्रूड्यूस करो कि जिससे क्या है मिस्यूज बच जाएगा वोट्स का नोटा यानि कि नन अफ दी अबव की बात करी जा रही कि इन में से कोई भी कैंडिडेक मुझे पसंद नहीं है आगे की कहानी समझो आगे कहानी क्या कहती बच्छा इंकम टेक्स रिटर्ण बढ लेती हैं इल्क्टॉराल बॉंस तुमने सुने होगा इलैक्टिर्ण बॉंस के लिए आपको एलेक्श के कहते हैं इंकम टेक्स नहीं देना परता और तक इंप्लिमेंट नहीं हुए है जैसे में एक लोग बनाना चाहिए इंटरन अफेर्स को पॉलिटिकल पार्टीज के कैसे करो के डिसाइड नहीं हो पाता ना कि तभी तो नानिस्टिक सेक्सेशन है यह ठीक से नहीं हो पाता वहीं जो मेंबर है वह तो पहुंची नहीं पार पर्लेमेंट में कि भाई हम फीमेल को 33% सीट्स रिजर्व करके दे रहे हैं तो यह भी दिक्कत है यह भी अभी तक इंप्लिमेंट यह फिमन कंडिट होने चाहिए तभी तो जैंडरी क्वालिटी की बात करें जो जैंडर गैप हो कम होगा कि उसके बाद बात कि जारी देश that should be state funding of elections मेंश जो लोग party क्या कर रही है पैसा ले रही हैं बिजनिस्मेन से यह किसी से भी तो वो ले रही हैं उसको कहा खर्च करते हैं अपनी केंपेंग में खर्च करते अब कैंपेंग looks को कोई गरीब candidate election contest कर रहा है तो वो कैसे जीतेगा उसके पास पैसा ही नहीं अपना advertisement करने के लिए तो यह कहीं ना कहीं कमी है कि अगर election commission या यानि कि जो government है वो एक cap लगा दे कि भई हम आपको एक x amount दे रहे हैं for example 25 लाग रुपए दे रहे हैं election contest करने के लिए तो आप 25 लाग में election करो तो सबको equally मिला ना तो अब उसमें जो भी चैनलाग में करेगा कहीं लगता है election commission को 25 लाग से ज्यादा खाच हुए तो उस party का candidature भी वो cancel कर सकता है आप में कि आपने गलत किया है तो यह चीज़े कुछ है लेकिन इसे country की government के उपर एक फाल्तुका खर्चा भी बढ़ जाएगा यह सजेशन है implement होना ना होना तो बात की बात है क्योंकि लोग बनाते हैं हमारे नेता लोग बनाते हैं अच्छा है यहां पर एक कि जो एंट्री डिफ्शन लो था उसमें जो नेताओं की ट्रेडिंग होती ती उसे किस नाम से जाना जाता था यानि हमारे नेता गण है उनको क्या बोला गया है उसमें घोडा बोला गया हो नेताओं हो थे लिए प्रफाई देगा ठीक है उसके बाद बात करते हैं कि और सजिशन क्या है तो पार्टी ना उन्हें डर लगता है जनता से अब अगर जनता क्या डिसीजन कर ले कि मुझे जो है इसके अगेंस्ट इसकी पॉलिसी अच्छी नहीं लगी इसके अगेंस्ट करना है तो वह अच्छा हो सकता है जनता की बात सुन सकती है पॉलिटिकल पार्टी इसको डर लगता है जनता से अगर आप प्रोटेस्ट करोगे कुछ करोगे से कितने लोग नेता बनना चाहते हैं नहीं बनना चाहते हैं अगर बात करने से कुछ नहीं होता जब तक कहते हैं कि कमल का फूल तो तो इसी पोलिटिक्स को साफ करना है तो यूथ को आगे आना पड़े गा और अपना इलेक्शन कंटेस्ट करना पड़ेगा तो चैप्टर तुम्हें बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा वन शोट में चैप्टर खत्म हुआ है नोर्स तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाले मार्क्स तुम्हारे फूल आएंगे इस बात की गिरेंटी है तो आप जाके फोडो